नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। कौन मारेगा बाजी में आज हम बात करेंगे Rafiganj vidhansabha क्षेत्र की। बिहार विधानसभा चुनाव कोरोना के शुरू होने और लंबे समय से देश में इसके प्रभाव को देखते हुए यह सवाल बिहारियों के मन में उमड़ रहा था कि क्या इस साल बिहार विधानसभा चुनाव संभव है। लेकिन चुनाव आयोग के आदेश के बाद अब प्रदेश में चुनाव अपने चरम पर है। इसके लिए तैयारियां जोरों पर है। वहीं उम्मीदवारों के नामों का ऐलान भी हो चुका है। Rafiganj vidhansabha निर्वाचन क्षेत्र औरंगाबाद जिले में है। यह औरंगाबाद संसदीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है। Rafiganj vidhansabha में इस बार राजद और जदयू के बीच में सीधा मुकाबला है। इस सीट पर जदयू ने किशोर कुमार सिंह को उतारा है तो राजद ने मोहम्मद नेहलुद्दीन को टिकट दिया है। यहाँ जदयू और राजद के बीच कड़ा मुकाबला देखने को मिलेगा। Rafiganj में बनते बिगड़ते राजनीतिक समीकरण पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले एक नजर Rafiganj के राजनीतिक इतिहास के बारे में। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं साल 2015 विधानसभा चुनाव के बारे में। साल 2015 के चुनाव में इस सीट पर अशोक कुमार सिंह विधायक रहे थे। अशोक कुमार सिंह जदयू से रहे थे। वहीं उनकी टक्कर लोजपा पार्टी के प्रमोद कुमार सिंह से रही थी। प्रमोद कुमार सिंह को 53,372 वोट मिले थे। विधायक अशोक कुमार को कुल 62,897 वोट प्राप्त हुए थे। वो 9,525 वोट अधिक हासिल करके सफल हुए थे। अब हम साल 2010 के चुनाव को देखें तो इस साल जदयू और विपक्षी पार्टी राजद के बीच कड़ा मुकाबला रहा था। राजद से मोहम्मद नेहलुद्दीन खड़े हुए थे, जिन्होंने 34,816 वोट प्राप्त किए थे। वहीं जदयू से अशोक कुमार सिंह विधायक निर्वाचित हुए, उन्हें 23,685 वोट अधिक मिला था और कुल वोटों की बात की जाए तो 58,501 वोट रहा था। आंकड़ों से यह मालूम पड़ता है कि काफी वोटों से उन्होंने जीत दर्ज की थी। अब हम चुनावी साल 2005 की तरफ चले तो इस चुनावी साल में यहां राजद से मोहम्मद नेहलुद्दीन का कब्जा रहा। वहीं इसके पहले चुनावी नतीजों को देखा जाए तो इस वर्ष समता पार्टी को नागरिकों ने तरजीह दी और समता पार्टी में सुशील कुमार सिंह विधायक चुने गए थे। अब हम साल 1995 के चुनावी परिणामों की तरफ नजर डालें तो सीपीआई से रामचंद्र सिंह विधायक रहे थे। अब अगर हम चुनावी साल 1990 के रिजल्ट को देखें तो इस साल यहां से विजय कुमार सिंह विधायक हुए थे। विजय कुमार सिंह कांग्रेस से थे। क्षेत्र के विकास कार्यों की बात करें तो बिहार में जो युद्ध स्तर पर विकास की बयार लाई गई है उसमें बिजली, पेयजल और सड़क अहम है। इस क्षेत्र की बात की जाए तो 1000 से भी अधिक चापाकल और 750 से भी अधिक ट्रांसफार्मर स्थापित किए गए। इसके अलावा अस्पतालों में आवश्यक सुविधाएं और बेड की व्यवस्था की गई। अस्पतालों की व्यवस्था से सबसे अधिक फायदा स्थानीय गरीब लोगों को हुआ। वहीं सड़कों के निर्माण और नियमित बिजली से तरक्की में इजाफा देखने को मिला। इस क्षेत्र के चुनावी मुद्दों को देखा जाए तो किसानों की हालत आज भी दयनीय है। सिंचाई की उचित व्यवस्था का अभाव और मानसून पर निर्भरता सारी मेहनत पर पानी फेर डालती है।
कृषि प्रधान देश में कृषि की ही स्थिति सुदृढ़ नहीं हो सकी है। दूसरे मुद्दे की ओर चले तो Rafiganj विकसित बाजार इलाका है, लेकिन यहाँ सुविधाओं की कमी है। इसके अलावा स्थानीय लोगों का कहना है कि पचार पहाड़ियां जैन धर्म का पवित्र स्थल है। अगर इसे पर्यटन के तौर पर विकसित किया जाए तो विकास की सीढ़ी पर एक कदम का इजाफा होगा। लोगों के मुताबिक कमी अब भी है, इसीलिए बुनियादी ढांचों को मजबूत किए जाने की जरूरत है। इस चुनावी साल में महागठबंधन और एनडीए के बीच भिड़ंत होने वाली है। महागठबंधन में जहां इस सीट पर राजद अपने प्रत्याशी उतार रही है, वहीं एनडीए की तरफ से यह सीट जदयू के खाते में गई है। जदयू यहां अपने पुराने चेहरे अशोक कुमार सिंह को टिकट दे दी है, तो वहीं राजद ने भी पुराने उम्मीदवार मोहम्मद नेहलुद्दीन को टिकट दे दिया है। दोनों यहां के विधायक की कुर्सी पर काबिज रह चुके हैं। ऐसे में चुनावी जंग काफी दिलचस्प होने वाला है। Rafiganj की जनता पिछले साल की तरह एक बार फिर से जदयू पर भरोसा करती है या फिर 2005 के बाद फिर से राजद की वापसी होती है। Rafiganj में राजद और जदयू के बीच में कांटे का मुकाबला इस बार देखने को मिल सकता है। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।